Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज मैंने स्टॉक चुना है विप्रो लिमिटेड। दोस्तों मैंने पिछले वीडियो में मेरे विप्रो लिमिटेड के ऊपर जो मैंने अपलोड कर दिया था उसमें मैंने आप लोगों को बता दिया था कि इसके अंदर 170 से लेकर 220 के लेवल्स और टारगेट्स आने वाले हैं, जो देख सकते हैं आप आज के दिन भी पिछले एक हफ्ते से पूरे के पूरे अचीव होते हुए ही आ रहे हैं। इसने रिवर्सल नहीं लिया है और ज़्यादातर लोगों को ये भी डाउट होगा अपने दिमाग के अंदर, माइंड के अंदर ये भी टेंशन फिर रहा होगा कि इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है, कब आएगा, कैसे आएगा। मैं आपको वो भी आगे चल के वीडियो में बता देता हूं। दोस्तों आप टेंशन मत लीजिए, आप पैनिक मत होइए, आपका पूरा स्ट्रेस टेंशन मुझे दे दीजिए, मैं आप लोगों के लिए काम करूंगा, आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे टारगेट्स निकालूंगा। आप चाहे तो आपको कुछ क्वेश्चन करना है, मुझे इंक्वायरी करना है, क्वेरीज निकालना है तो भी आप मुझे मेरे मेल पे मैसेज कर सकते हैं। मेरा मेल आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा। आपने पिछला वीडियो जो मैंने विप्रो पे अपलोड किया था वो आपने देखा होगा तो भी आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा। दोस्तों आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैं विप्रो लिमिटेड के ऊपर 150 160 लेवल से बताते आ रहा हूं कि इसके अंदर 220 से लेके 210 या 220 से लेके आप लोगों को लेवल्स अचीव हो जाएंगे। आप देख सकते हैं 220 का लेवल्स भी अचीव हो चुका है, 230 के लेवल्स को भी जाके रिटर्न आ चुका है। दोस्तों ये स्टॉक मैं आपको मेरे telegram channel के अंदर भी वीकली टारगेट्स के अंदर यानी वीकली जो टारगेट्स होते हैं उसके अंदर भी मैं विप्रो सजेस्ट करते रहता हूँ। वीकली टारगेट्स के लिए मैंने वीकली टारगेट्स के लिए 210 के पास सजेस्ट किया था, 220 से लेके 223 के पास। देखिए वीकली टारगेट भी पूरे के पूरे अचीव हो चुके हैं और इसके अंदर छोटा सा रिवर्सल आएगा। वो छोटा सा रिवर्सल किधर होगा, कहाँ होगा, आप अगर कहीं भी बाइंग करके चल रहे हैं तो पैनिक मत होइए, मैं आपको आगे चल के बता दूंगा कि उसके अंदर रिवर्सल कहाँ आने वाला है, कौन से लेवल पे आने वाला है, गया तो भी कौन से लेवल तक जाएगा, इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या बन चुका है वो आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। और इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा है दोस्तों बहुत बढ़िया मूवमेंट बन रहा है, पर ये मूवमेंट के लिए ये स्टॉक को थोड़ा सा पीछे यानी पीछे कदम रखना होगा शेर के जैसा, क्योंकि आगे बढ़ना है इसको 100 कदम। देखिए वैसा ही ये स्टॉक बढ़ रहा है, वो स्टॉक का लेवल क्या होगा मैं आपको आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। आपको जब से बता रहा हूँ आगे चलूंगा आगे चलूंगा, अब चलूंगा दोस्तों। उसके लिए एक छोटी सी बात करनी है, वो बात यही है, आज का दिन है 29 june 2020, आज का डे है मंडे। विप्रो लिमिटेड का क्लोजिंग प्राइस है 219.70 पैसा। आज इसने डे हाई बनाया है 225.90 पैसा एंड डे लो है 218.70 पैसा। यही छोटी सी बात थी दोस्तों, बहुत भद्दा सा मजाक था, मैं अपने हर वीडियो में करता हूँ, ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आता है, आपको भी पसंद नहीं आया तो मुझे माफ़ कर दिए। चलिए आगे बढ़ जाता हूँ।
दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में चार्ट एनालिसिस करने के लिए 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट लेता हूं, पर मैं विप्रो के अंदर आप लोगों के लिए वन डे का कैंडल चार्ट लिया हूं। आपको मई के महीने से समझाते आ रहा हूं कि 180, 170 लेवल्स के पास पे भी आपको समझाते आ रहा हूं। बस इसके अंदर बाइंग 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 ही करिए। 200 के लेवल से लेके 220 लेवल्स तक जाता हुआ दिखेगा स्टॉक। मैंने आपको बार बार यही बताया है, अभी भी यही बता रहा हूँ कि इधर आप मैं बोले जब आप एंट्री ले ले चुके होंगे तो आप एग्जिट कर लीजिए, एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट बन रहा है थोड़ा सा रिवर्सल मूवमेंट बन रहा है। अभी तक मैंने आपको बता दिया था बाइंग मूवमेंट, बाइंग मूवमेंट भी है। बाइंग मूवमेंट कब आएगा? जब ये रिवर्सल लेके ऊपर जाएगा, एक कदम पीछे डालेगा, उसके बाद 100 कदम आगे डालेगा 250 लेवल्स के लिए। हाँ दोस्तों, 250 लेवल्स मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, विथ प्राइस बता रहा हूँ दोस्तों, ऐसा नहीं बता रहा हूँ दस रुपये ऊपर जाएगा, बीस रुपये ऊपर जाएगा, तीन रुपये नीचे जाएगा, चार रुपये नीचे जाएगा, ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ। मैं आपको डायरेक्ट लेवल्स बता रहा हूँ। 250 के पास, 250 के पास इसको जाना होगा तो ये एक कदम पीछे डालना होगा, वो एक कदम होगा 190 से लेके 180 लेवल्स के पास। आप एंट्री लेना चाहते हैं तो भी यही लेवल्स के पास लीजिए, वरना आप एंट्री मत लीजिए। आप थोड़ा सा रिस्क उठाना चाहते हैं तो भी आप 210 लेवल के पास इसके अंदर एंट्री ले ले सकते हैं दोस्तों। नो डाउट आप 210 लेवल्स के पास भी एंट्री ले सकते हैं। इसके पास भी थोड़ा सा रिवर्सल लेगा तो भी 190 200 के लेवल्स को जाएगा, वो भी रोते हुए जाएगा, स्लोली स्लोली जाएगा, पर जाएगा ही जाएगा। रिवर्सल ले लिया तो, वरना टू टू फिफ्टी लेवल्स पक्का है दोस्तों। मैं पक्की ही बात करता हूँ हर वीडियो के अंदर, आपको बस ऐसा करके छोड़ के नहीं चले जाता हूँ, फिर भी आप लोगों को बता रहा हूँ, मैं आपको छोड़ के नहीं जाऊँगा, आपको लेवल्स और टारगेट्स पूरे अपडेट देता रहूँगा, आगे भी वीडियो अपलोड करता रहूँगा। Wipro Ltd के ऊपर आपको टारगेट्स और लेवल समझ में आगे होंगे। और जो इसके अंदर इसने जो ना गैप अप ओपनिंग किया है ना गैप क्लोज ओपनिंग किया है उसको क्लोज करने के लिए, क्योंकि कौन सा भी स्टॉक स्टॉक मार्केट के अंदर गैप अप और गैप डाउन क्लोज करता है, ओपनिंग करता है, कुछ भी करता है तो उसको क्लोज करता है। ये छोटा सा ट्रिक है स्टॉक मार्केट के अंदर, मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ, पर इसके अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके लिए इसके अंदर हम लोग फास्ट मूवमेंट देख सकते हैं। मई 18 से लेके हम लोग आज के दिन तक भी पूरे के पूरे टारगेट्स और लेवल्स अचीव होते आ रहे हैं, जो मैंने आपको बता दिए हैं। और इसके अंदर छोटा सा रिवर्सल आएगा, यानी 210 200 लेवल को भी जाएगा। कौन तो भी 220 230 के पास भी बाइंग करके चल रहे हैं तो पैनिक मत होइए, इसके अंदर लेवल्स बनने वाले हैं 250 के पास, पर उसके लिए इसको छोटा सा रिवर्सल लेना ही होगा।
दोस्तों ये मेरा telegram channel है, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए हिट करिए, ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों आपको स्टार्टिंग वीडियो में ही बता दिया था आप लोगों को नो लॉस स्ट्रैटेजी समझाऊंगा। हाँ दोस्तों समझा दूंगा, पर ये टारगेट्स पूरे आपको समझा देने के बाद बस मेरे को 20 या 30 सेकंड दीजिए, टारगेट जल्दी से जल्दी निपटा देता हूँ। चलिए आ जाता हूँ मैं। आज का दिन है 29 june 2020, आज का डे है मंडे। विप्रो का क्लोजिंग प्राइस है 219.70 पैसे के पास। ये जो मैं टारगेट लगाया हूँ कल के लिए यानी 13 june 2020 ट्यूसडे के लिए मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है दोस्तों कल के दिन बाइंग साइड के लिए 220। कल इधर ओपनिंग हुआ, अगर नीचे कहीं भी ओपनिंग हो गई 220 लेवल्स के पास जाता हुआ दिखा तो आप बाइंग साइड ले सकते हैं। बाइंग साइड का पहला टारगेट होगा 222, सेकंड टारगेट होगा 224, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 218 के पास। मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है सेलिंग साइड के लिए 218। कल इधर ओपनिंग हुआ, अगर ऊपर कहीं भी ओपनिंग होते हुए ये लेवल्स के पास जाता हुआ दिखा तो भी आप पहला टारगेट लगा ले सकते हैं 216, सेकंड टारगेट होगा 214, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 220 के पास। चलिए मैं टारगेट निपटा चुका हूँ, अब आ जाता हूँ नो लॉस स्ट्रेटेजी भी। देखिए मैं आपको दो बता दूंगा कि स्टॉक मार्केट के अंदर कैसे नुकसान होते हैं, स्टॉक मार्केट के अंदर नुकसान कैसे नहीं होते। आपको दो एग्जाम्पल बता दूंगा। पहला एग्जाम्पल होगा आपका स्टॉक मार्केट में कैसे नुकसान होते हैं। देखिए दोस्तों स्टॉक मार्केट के अंदर कैसे नुकसान होते हैं वो आपको पहले बता रहा हूँ। वो होगा बस बाइंग करते हैं, सेलिंग करते हैं, स्टॉप लॉस नहीं लगाते, टारगेट्स नहीं लगाते, वैसे लोग स्टॉक मार्केट के अंदर नुकसान होते हैं और स्टॉक मार्केट से बाहर निकल जाते हैं। आधे से आधे कैप यानी पूरा कैपिटल लाते हैं, नुकसान हो से आधे कैपिटल से एग्जिट हो जाते हैं, बाहर निकल के स्टॉक मार्केट से एग्जिट होकर यही बात बोलते हैं कि स्टॉक मार्केट ढिमका है, स्टॉक मार्केट सुट्टा बाजार है, स्टॉक मार्केट पैसे लगाने से पैसे जाते हैं। देखिए ऐसे होते हैं जो नुकसान में जाते हैं। नुकसान में जो लोग नहीं जाते वो लोग होते हैं एक्सपेक्टेड प्राइस उनका खुद का होगा, उनका खुद के टारगेट्स होंगे, उनके खुद के स्टॉप लॉस होंगे। जब वो लगा के चलते हैं तो उनको नुकसान नहीं होता है। नुकसान होगा तभी कम होगा, प्रॉफिट होगा तभी कम होगा, पर वैसे लोग स्टॉक मार्केट के अंदर सर्वाइव करते हैं। उनमें से मैं भी एक जना हूँ दोस्तों। आप लोगों को भी आपका खुद का स्टॉप लॉस होगा, आपका खुद का स्ट्रैटेजी होगा, आपका खुद का एक्सपेक्टेड प्राइस होगा बाइंग के लिए, आप वो लेके चल रहे हैं तो भी आप स्टॉक मार्केट के अंदर अच्छे से अच्छे रिटर्न्स कमा रहे होंगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है टारगेट्स क्या होंगे, स्टॉप लॉस क्या होंगे, तो आप मेरे टारगेट्स पे भी आप चल सकते होंगे। ऐसे चलेंगे तो आपको अच्छे से अच्छे रिटर्न्स आएंगे, स्टॉक मार्केट के अंदर आप सर्वाइव कर सकेंगे। ये हो गया, मैं आपको दो एग्जांपल दे चुका हूँ, एक जो नुकसान होते हैं, एक जो प्रॉफिट में रहते हैं। प्रॉफिट में रहने के लिए आप एडिशनल ये स्ट्रैटेजी लेके चलिए, वो स्ट्रैटेजी हो गया नो लॉस स्ट्रैटेजी। मैं आपको बता दे रहा हूँ वो लॉस स्ट्रैटेजी।
बाइंग के साइड जाएगा तो भी अचीव हो जाएगा, सेलिंग साइड के जाए साइड भी जाएगा तो अचीव हो जाएंगे ये टारगेट्स। इसके अंदर आप दो जगह भी किधर भी नो लॉस स्ट्रेटेजी लेके चल सकते हैं। नो लॉस स्ट्रेटेजी एक ही होगा। कल आप किधर भी बाई कर रहे हैं आपके हिसाब से, अगर मेरे हिसाब से तो भी आपके खुद टारगेट्स होंगे, मेरे भी खुद टारगेट्स हैं। वो टारगेट्स पे आप पहले टारगेट पे आप 75% लगा दीजिए, सेकेंड टारगेट पे 25% लगा दीजिए क्वांटिटी। देखिए आपको 75% 25% नहीं समझ में आ रहा होगा, आपको समझा देता हूँ। देखिए आप कितना भी बाई कर रहे हैं, कितना भी सेल कर रहे हैं, वो आपके हिसाब से 100% क्वांटिटी हो गया। यानी आप 10 बाई कर रहे हैं, 20 बाई कर रहे हैं, 50 बाई कर रहे हैं, 100 बाई कर रहे हैं, आप कितना भी बाई कर रहे हैं स्टॉक के अंदर आपका क्वांटिटी हो गया पूरा 100% क्वांटिटी। जब आप क्या करिए, 75% पहले टारगेट पे, 25% सेकंड टारगेट पे लगा लीजिए। अगर पहले टारगेट पे अचीव हो जाता है 75% तो आपको 75% का प्रॉफिट होगा। सेकंड टारगेट पे भी अचीव हो जाए तो आपको पूरा का पूरा 125% का प्रॉफिट होगा दोस्तों। अगर सेकंड टारगेट अचीव नहीं होगा, रिटर्न आते आते आप 223, 222 किधर भी लगा सकते हैं, वो 25% क्वांटिटी को आपको पूरा का पूरा 100% प्रॉफिट होगा ही होगा। ये स्ट्रैटेजी आप लेके चलेंगे तो आपका कैपिटल भी खत्म नहीं होगा। आपको टारगेट्स हिट होने से पहले स्टॉप लॉस भी हिट हो गया तो आपको कम से कम नुकसान होगा दोस्तों। अगर आप ये स्ट्रैटेजी लेके चलेंगे तो आपका कैपिटल भी खत्म नहीं होगा, आपका रिटर्न्स भी अच्छे से अच्छे रिटर्न्स आएंगे। नुकसान होगा तो भी कम से कम नुकसान होगा, पर आप स्टॉक मार्केट के अंदर सर्वाइव कर सकेंगे अगर आप ये स्ट्रैटेजी लेके चलेंगे तो। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है दोस्तों, धन्यवाद। Thank you for watching my video.